dhundhad की एक सीट पर बीजेपी करीब 15 साल से खाता खोलने का इंतजार कर रही है। बात दौसा जिले के sikrai seat की करते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप, आप देख रहे हैं thinq 360 का विधानसभा चुनाव का रण क्षेत्र कार्यक्रम। फिलहाल sikrai seat अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, परंतु राज्य में आखिरी बार लगे राष्ट्रपति शासन 1992 के बाद लागू हुए परिसीमन में यह सीट अनुसूचित जनजाति के लिए रिजर्व थी। हालांकि दौसा जिला ही इसी के आसपास अस्तित्व में आया था। 10 अप्रैल 1991 को जयपुर जिले की दौसा, बसवा, सिकराय और लालसोट तहसील से जिला बना। बाद में सवाई माधोपुर की महुवा को इस जिले में 15 अगस्त 1992 को शामिल किया गया। हालांकि सिकराय की जो सीट है वो 1951 में जो पहले चुनाव शुरू हुए थे, बावन की शुरुआत तक चले थे, उसमें यह सीट थी। फिलहाल राजस्थान सरकार में महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती mamta bhupesh यहां से विधायक हैं। अ, यह राजस्थान में क्रम संख्या के अनुसार 87 नंबर की विधानसभा सीट है और भारतीय जनता पार्टी की जसकौर मीणा इस इलाके की सांसद हैं। इस सीट के 267 मतदान बूथ पर फिलहाल 2,59,825 वोटर रजिस्टर्ड हैं। बीते चार साल में 21,797 नए वोटर जुड़े हैं। एक बूथ पर औसतन 973 मतदाता हैं। dhundhad इलाके की यह सीट बांदीकुई, दौसा, टोडाभीम, महुआ, बामनवास, लालसोट से सीमा साझा करती है। अगर हम बात करें इसके, अ, चुनावी इतिहास की, पिछले तीन चुनावों की, तो 2018 के चुनाव में बीजेपी ने विक्रम बंसीवाल को टिकट दिया था। मुकाबला बिल्कुल एक तरफा रहा। mamta bhupesh यहां से 33,793 वोटों से जीतकर दूसरी बार विधायक बनी। पहले 2008 में वो जीती थी, उस समय अशोक गहलोत की सरकार में वो संसदीय सचिव रही और अब mamta bhupesh गहलोत सरकार में मंत्री हैं। यह चुनाव बिल्कुल सीधा और सपाट और एक तरफा था। सचिन पायलट का यहां पर खासा असर, अ, माना जाता है और उसी असर के चलते साथ ही, अ, पहले जैसे, अ, 2013 में एनपीपी का असर था, लेकिन वो इस चुनाव में नजर नहीं आया। इससे पहले जो 2013 की मैं बात कर रहा था, 2013 में बीजेपी ने गीता वर्मा की जगह नंदलाल बंशीवाल को टिकट दे दिया। और, अ, गीता वर्मा के बारे में बता दूं, उन्हें 2008 में पार्टी ने प्रत्याशी बनाया था, लेकिन उनका टिकट काट दिया। तो गीता वर्मा को Kirodi Lal Meena national people party जो थी, अ, जो पीए संगमा वाली पार्टी है, वहां से टिकट दिया गया था और गीता वर्मा 5000 वोटों से चुनाव जीत गई। कांग्रेस की mamta bhupesh को हालांकि 42,800 वोट तो मिले, लेकिन वो तीसरे स्थान पर रही। और जो नंदलाल बंशीवाल थे उनको 45,354 वोट मिले। और इस चुनाव में पहली बार नोटा का प्रयोग हुआ और आपको जान के हैरत होगी कि लोगों ने 3,525 वोट नोटा में डाल दिए। आ, इससे पहले 2008 वाला मुकाबला हुआ, उसमें मैं बता चुका हूं कि यहाँ पे mamta bhupesh पहली बार चुनाव जीती। ये सीट शुरू से जनजाति के लिए आरक्षित रही और 2008 में जब ये परिसीमन हुआ तो उसे जनजाति से अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व किया गया। यहाँ गीता वर्मा को बीजेपी ने टिकट दिया था, उन्हें सिर्फ 27,323 वोट मिले। कांग्रेस ने mamta bhupesh को उतारा तो उन्हें चौपन हजार चार सौ सत्तर वोट मिले। लोक जनशक्ति पार्टी, जो कि आप जानते होंगे रामविलास पासवान की पार्टी है, अब पशुपति पारस और दो खेमों में बटी हुई पार्टी, उस पार्टी के उम्मीदवार पप्पू ने यहाँ सत्रह हजार चार सौ उनचालीस वोट लिए थे। 2008 में ही बसपा के प्रत्याशी लल्लू को भी यहाँ नौ हजार पाँच सौ बावन वोट मिले। mamta bhupesh अड़तालीस पॉइंट चौरानवे प्रतिशत वोट लेकर यह चुनाव भारी अंतर से जीती। अब बात करते हैं इससे पहले का जो इतिहास है। उन्नीस सौ बावन के पहले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के त्रिवेणी श्याम यहां से विधायक बने थे। ये जब ये जिला जयपुर का हिस्सा हुआ करता था, कृषिकर लोक पार्टी के प्रत्याशी नैनिया को उन्होंने हराया था। दूसरी विधानसभा यानी सत्तावन के चुनाव में लालसोट, दौसा और बांदीकुई तो सीटों के तौर पे कायम रही, विधानसभा सीटें बनी रही, लेकिन जो आपकी sikrai seat है वो इस चुनाव में नहीं थी। बासठ में एक बार फिर से परिसीमन होता है और ये सीट फिर से अस्तित्व में आई है। बासठ के बाद ये लगातार अस्तित्व में है और यहाँ स्वतंत्र पार्टी ने जीत हासिल की। लक्ष्मण प्रसाद जो थे स्वतंत्र पार्टी के, उन्होंने कांग्रेस के किशन लाल को हराकर विधायक पद पर कब्जा जमाया। उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस के किशन लाल ग्यारह सौ वोट से जीत गए और बहत्तर में कांग्रेस ने प्रत्याशी बदला, रामचंद्र को टिकट दिया और उन्होंने स्वतंत्र पार्टी के प्रत्याशी जौहरी लाल को हराया। सतहत्तर में जब जनता पार्टी की लहर आई तो रामकिशोर मीणा जीत गए जनता पार्टी के टिकट पर और कांग्रेस के रतनलाल हार गए। अस्सी में बीजेपी का गठन हुआ और प्रदेश में पहली बार बत्तीस सीटें बीजेपी ने जीती। भैरव सिंह शेखावत का यहां से भारतीय जनता पार्टी के नेता के तौर पर उदय होता है और उनमें से ये जो बत्तीस सीटें जीती उसमें से एक ये sikrai seat भी थी। विधायक रामकिशोर मीणा को भाजपा के टिकट पर लगातार दूसरी बार चुना गया, परंतु उन्नीस सौ पिचासी के चुनाव में कांग्रेस के प्रभुदयाल ने बीजेपी के रामकिशोर मीणा को हरा दिया। उन्नीस सौ नब्बे में बीजेपी सत्ता में आई, रामकिशोर मीणा फिर जीत गए। बानवे में नए जिले के गठन और परिसीमन के बाद कांग्रेस के महेंद्र कुमार मीणा उन्नीस सौ तिरानवे और अठानवे में लगातार विधायक बने। पहली बार उन्होंने बीजेपी के प्यारेलाल मीणा को हराया। बीजेपी ने टिकट बदला और अठानवे में तीन बार विधायक रहे रामकिशोर मीणा को दिया, लेकिन एक बार फिर महेंद्र मीणा ही जीते। दो हज़ार तीन में एक बार फिर से बीजेपी के लिए रामकिशोर मीणा यहां से प्रत्याशी थे और जीत गए। उन्होंने दो बार के विधायक महेंद्र मीणा को हरा दिया। इस जो एससी के लिए रिजर्व सीट की बात करें तो बीते 25 साल से इस सीट पर कोई विधायक रिपीट नहीं हो रहा है, पार्टी भी एक बार भी कोई रिपीट नहीं हो रही। और एक एक बार ये एक बार वो वाला सिस्टम इस सीट पे नजर आता है। जैसे राजस्थान में अठानवे के बाद ये है कि एक बार कांग्रेस रहती है, एक बार बीजेपी रहती है, और ये उसी की जो विधायक बनता है उसी की पार्टी यहाँ सत्ता में आती है। और अब ये ट्रेंड 2023 के दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव में कायम रह पाता है या नहीं, यह देखने वाली बात होगी। तो राजस्थान विधानसभा के जुड़े उस कार्य राजस्थान विधानसभा से जुड़े खास कार्यक्रमों से रूबरू होने के लिए, राजनीतिक अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को।